हाई आई आम आरियन आई दोस्टों वीडियो की सुरुवात करते हैं आज हम सिखने जा रहे हैं इस्टेडी से रिलेटेट कुछ सेंटेंस तो चलिए वीडियो में आगे बहरते हैं नमबर वन तुम्हें रट्टा नहीं मारना चाहिए यू सुड नाट क्रेम क्या बोलेंगे इंगलिस में यू सुड नाट क्रेम नमबर टू मैं परिच्छा के लिए जमकर परहाई कर रहा हूँ इसे इंगलिस में बोलेंगे I am swarting for the exam क्या बोलेंगे I am swarting for the exam नमबर थिरी मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ I am learning English नमबर फोर इस उत्तर को दोहराओ यानि इस उत्तर को फिर से बोलो इसे इंगलिस में बोलेंगे revise this answer नमबर फाइब तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाता है इसे इंगलिस में बोलेंगे who teach you English क्या बोलेंगे who teach you English नमबर 6 क्या आप या उत्तर को दोबारा समझा सकते हैं इसे इंगलिस में बोलेंगे can you explain this answer again क्या बोलेंगे इंगलिस में can you explain this answer again नमबर 7 नकल मत करो इसे इंगलिस में बोलेंगे don't copy नमबर 8 है इस उत्तर को याद करो इसे इंगलिस में बोलेंगे memorize this answer नमबर 9 मैं pen से लिखता हूँ इसे इंगलिस में बोलेंगे I write with a pen क्या बोलेंगे I write with a pen नमबर 10 उसने एक पना फार दिया इसे इंगलिस में बोलेंगे he tore a page क्या बोलेंगे he tore a page नमबर 11 साप साप लिखो इसे इंगलिस में बोलेंगे write clearly नमबर 12 कहानी पढ़कर सुनाओ इसे इंगलिस में बोलेंगे read out the story नमबर 13 कवीता सुनाओ इसे इंगलिस में बोलेंगे recite the poem नमबर 14 में class 10 में पढ़ता हूँ इसे इंगलिस में बोलेंगे I study in class 10 नमबर 15 क्या में एक दिन की छुट्टी ले सकता हूँ इसे इंगलिस में बोलेंगे can I take a day off क्या बोलेंगे can I take a day off नमबर 16 बच्चे school गये इसे इंगलिस में बोलेंगे the children went to school नमबर 17 में पढ़ने जा रहा हूँ इसे इंगलिस में बोलेंगे I am going to read नमबर 18 इसे अभी करो इसे इंगलिस में बोलेंगे do it now इसे अभी करोगे इंगलिस होगा do it now तो दोस्तो वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बटाएं वीडियो आपको कैसा लगा तब तक के लिए बाई वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नई वीडियो के